तो फाइनली दोस्तों ओला ने अपने चार नए electric scooter को लॉन्च कर दिया है। इन scooter की कीमत सिर्फ और सिर्फ फोर्टी थाउजेंड रुपीज से स्टार्ट होती है, जो कि सबसे ज़्यादा क्रेजी करने वाली बात है, because इतनी कम price में आज तक किसी भी कंपनी ने कोई भी electric scooter लॉन्च नहीं किए थे। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और मैं इन सभी एक एक करके electric scooter के बारे में आपको बताने वाला हूँ। तो फर्स्ट यहाँ पर कंपनी ने Ola Gig and Ola Gig Plus को लॉन्च किया है। ये दोनों electric scooter सिंगल राइडर के लिए बनाए गए हैं। इनमें आप कुछ भी सामान वगैरह कैरी कर सकते हैं इजिली इनके पीछे। ola gig electric scooter का डिजाइन बिल्कुल सिंपल सा रखा है। इस scooter में आपको ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलेगा, इवन दो इसमें आपको डिस्प्ले भी नहीं मिलेगी। इसको चलाने के लिए आपको मोबाइल एप्लीकेशन का इस्तेमाल करना पड़ेगा। इस scooter में कंपनी ने 250 वॉट की हब माउंट मोटर का इस्तेमाल किया है, जिसकी टॉप स्पीड 25 किलोमीटर पर आवर की होने वाली है। तो यहाँ पर ये अब कंफर्म हो गया है कि इस scooter को चलाने के लिए किसी भी लाइसेंस वगैरह की जरूरत नहीं पड़ने वाली और ये scooter ट्यूशन गोइंग स्टूडेंट भी चला सकते हैं। वहीं इस scooter में 1.5 किलोवाट आवर की सिंगल रिमूवेबल बैटरी मिलेगी, जिसको कि आप इजीली इनके चार्जिंग स्टेशन से चार्ज कर सकेंगे। कंपनी ने इस scooter की सर्टिफाई range 112 किलोमीटर की बताई है, बट एक्चुअल कंडीशन में इससे आपको 60 टू 70 किलोमीटर के आसपास में range मिल जाएगी। वहीं इस scooter की कीमत सिर्फ फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ है, जिसको आप फोर डबल नाइन रुपीज़ देकर रिजर्व कर सकते हैं, जिसकी डिलीवरी अप्रैल 2025 में होगी। नेक्स्ट इसी का बड़ा भाई ola gig plus आ जाता है, जिसका डिजाइन थोड़ा ज़्यादा अच्छा मुझे लग रहा है। इसमें रेड एंड ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन अच्छा लग रहा है। सेफ्टी गार्ड दिए गए हैं, ट्वेल्व इंच के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं। इसमें भी सामान कैरी करने के लिए पीछे कैरियर दिया गया है। इस scooter में छोटी सी डिस्प्ले मिल जाती है, जिसमें कि इसका स्पीडोमीटर, range स्टेटस वगैरह आपको देखने को मिलेगा। वहीं इस scooter में 1.5 किलोवाट की पीक पावर वाली हब माउंट मोटर मिल जाती है, जिससे कि ये scooter 45 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड निकाल कर देगा। वहीं इस scooter में भी 1.5 किलोवाट आवर बैटरी पैक मिलता है, जो कि सिंगल मिलेगा, जबकि इसमें आप डुअल बैटरी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सिंगल बैटरी से आपको इसमें 50 किलोमीटर के आसपास में range मिलेगी, जबकि डुअल बैटरी से आपको इसमें 100 किलोमीटर के आसपास में range मिल जाएगी। वहीं इस scooter की कीमत फिफ्टी थाउजेंड रुपीज है और इस scooter की डिलीवरी भी अप्रैल 2025 में की जाएगी। Now next आ जाते हैं ओला एस वन जी पर। ये दोनों electric scooter बिल्कुल सेम है, इनका डिजाइन भी ऑलमोस्ट सेम मुझे लग रहा है, बस कहीं कहीं थोड़े बहुत चेंजेस है। Ola S one G plus में थोड़ा एक्स्ट्रा लगेज कैरी करने के लिए आपको स्पेस मिलेगा और एक्स्ट्रा सामान कैरी करने के लिए स्टोरेज भी इसमें दी गई है। बाकी इन दोनों electric scooter में सेम डिस्प्ले मिलेगी, जैसे कि हमें ओला एस वन एक्स में मिलती है, यानी कि ब्लैक एंड व्हाइट से डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी। फोर्टीन इंच के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं, फ्लैट फ्लोर बोर्ड दिया गया है। वहीं दोनों electric scooter में थ्री किलोवाट वाली हब माउंट मोटर मिल जाती है, जिससे कि ये scooter 70 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड से चल सकता है। और इन दोनों scooter में भी आपको 1.5 किलोवाट वाली सिंगल बैटरी मिलती है, जिससे कि इन scooter में 60 टू 70 किलोमीटर के आसपास में range मिल जाएगी, जबकि डुअल बैटरी के साथ में इन scooter से 100 किलोमीटर के आसपास में range देखने को मिलेगी। यहाँ पर ओला एस वन जी की price सिक्सटी थाउजेंड रुपीज है, जबकि ola S one G plus की कीमत सिक्सटी फाइव थाउजेंड रुपीज है और इन scooter की डिलीवरी मई 2025 में करवाई जाएगी। तो ओवरऑल दोस्तों यहाँ पर होंडा एक्टिवा अपना रिमूवेबल बैटरी वाला नया electric scooter कल लॉन्च करने वाला है। उससे पहले ही ओला ने अपने चार नए electric scooter को लॉन्च कर कर मार्केट को किल कर दिया है। यहाँ पर इन सभी scooter में new रिमूवेबल बैटरी पैक देखने को मिलेगा, जो कि 1.5 किलोवाट आवर का होने वाला है, जिसको कि आप ओला होम पोर्ट से चार्ज कर सकेंगे और आगे आगे चलकर ये एक नया इकोसिस्टम क्रिएट करने वाले हैं। तो यहाँ पर ओला इलेक्ट्रिक कंपनी किसी भी आइस व्हीकल बनाने वाली कंपनी को आगे नहीं जाने देने वाली। बाकी आप लोगों की क्या राय है नीचे कमेंट करके जरूर से बताना दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी तो यार प्लीज वीडियो को लाइक करना। मैं मिलता हूँ आपसे इसी नए वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and safe ride.